दुष्ट शेर और बुद्धिमान खरगोश एक चंगल में एक बलवान कीन्तु निर्दई शेर रहता था। उसके रास्ते में जो भी आता था वहे उसको मार देता था। चाहे शेर को भूक ना लगी हो तब भी वहे सबको मार देता था। एक दिन सभी जानवर उसके पास करे और उससे एक विंति की। वे बोले की रोज एक जानवर उसके पास भोजन के लिए आएगा और बदले में वहे किसी और जानवर को नहीं मारेगा। शेर राजी हो गया। एक दिन खरगोश की बारी आई। खरगोश बहुत बुद्धिमान था। उसने शेर के पास पहुँचने में बहुत देज लगाई। जब शेर ने पूछा तो खरगोश बोला कि उसे रास्ते में एक दूसरे शेर ने रोक लिया था। जो अपने आप को जंगल का राजा बता रहा है। शेर को बहुत कुछ सा आया। उसने कहा जंगल का राजा तो मैं हूँ। कहों है वह दूसरा शेर। मुझे उसके पास ले चलो। खरगोश उसे एक कुवे के पास ले गया और पानी में उसकी परच्छाई दिखाई। शेर ने सोचा यही वह दूसरा शेर है। शेर अपने दुश्मन को मारने कुवे में कूद गया और डूप कर मर गया। जंगल के सभी जानवर बहुत खुश होए और उन्होंने खरगोश की खुब प्रशंशा की। शिक्षा मुसीबत में धहर्य नखोकर